प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद है आपको त्रिकोणमितीय फलन भाग एक समझ आ गया होगा। आइए बढ़ते हैं त्रिकोणमितीय फलन भाग दो की तरफ। अब यहाँ पे हम दो कोणों के योग और अंतर का त्रिकोणमितीय फलन पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पे ये एंगल x है और इतना जो है वो y है, तो ये पूरा जो कोण बनेगा ये x प्लस वाई, यानी दो कोणों का योग। और अगर यहाँ से इतना कोण मैं x ले लूँ सारा, ये वाला कोण y ले लें, तो ये कोण जो बनेगा मेरे पास x माइनस वाई आएगा, दो कोणों के योग और अंतर का त्रिकोणमितीय फलन। यहाँ से हमारे पास कुछ सर्वसमिकाएँ आएंगी। तो पहली है sine x plus y. Sine x plus y equal to sine x cos y plus cos x sine y होगा। देखो एक बार x साइन के साथ आ गया और दूसरी बार x कोज के साथ आएगा, एक बार y कोज के साथ फिर y साइन के साथ आएगा। बीच में अगर यहाँ प्लस है तो यहाँ पे आप प्लस लेके चलोगे, तो साइन x प्लस वाई बराबर sine x cos y plus cos x sine y होगा। सिमिलरली जब यहाँ पे हम लोग माइनस कर देंगे तो साइन x माइनस वाई बराबर sine x cos y minus cos x sine y आएगा। इन दोनों फॉर्मूलों में सिर्फ प्लस और माइनस का अंतर है, प्लस वाले में प्लस आएगा, माइनस वाले में माइनस आएगा। फिर आते हैं cos x प्लस वाई पे। cos x प्लस वाई बराबर cos x cos y minus sine x sine y आएगा। कोज वाले में हमने ध्यान देना है, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस आएगा और माइनस वाले में प्लस आएगा। cos x माइनस वाई बराबर cos x cos y plus sine x sine y। फिर आते हैं tan x plus y. Tan x plus y equal to tangent x plus tangent y upon one minus tan x tan y. तो अगर यहाँ प्लस है तो ऊपर प्लस आएगा, नीचे माइनस आएगा, और अगर यहाँ माइनस है तो ऊपर माइनस आएगा, नीचे प्लस आएगा। बच्चों इस तरह से आपने फॉर्मूले के अंदर अंतर को देखते हुए उसको याद करना है। टेंजेंट x माइनस वाई बराबर tan x minus tan y one plus tan x tan y. इसी तरह कोट x प्लस वाई और कोट x माइनस वाई की सर्वसमिकाएँ आ जाएंगी हमारे पास। कोट x प्लस वाई बराबर रहेगा cot x cot y minus एक बटे में cot y plus cot x. इसमें अगर यहाँ प्लस है तो ऊपर माइनस आएगा और अगर यहाँ माइनस है तो ऊपर प्लस आएगा। कोट x माइनस वाई बराबर कोट X cot y plus one upon cot y minus cot x. Cot के सर्वसमिका में एक चीज़ और ध्यान रखनी है, अगर यहाँ x माइनस वाई है तो यहाँ y माइनस एक्स आता है, cot y minus cot x आएगा। यदि हम साइन x प्लस वाई बराबर sine x cos y plus cos x sine y की सर्वसमिका में y बराबर x भरें तो क्या आएगा, यानी कि y की जगह मैं x भर दूं, इस y की जगह भी मैं x भर दूं, तो साइन x प्लस एक्स बराबर sine x cos x plus cos x sine x, यानी कि ये साइन x cos x और ये भी साइन x cos x ही है, इन दोनों को जोड़ोगे तो two sine x cos x आएगा। अब इस सर्वसमिका में एक चीज़ आपने ध्यान में रखनी है, इसमें क्या नई चीज़ आई है, यहाँ पे जितना एंगल आ रहा है टू एक्स आ रहा है, तो राइट साइड पे दाएँ पक्ष में उसका आधा एंगल आएगा, दो एक्स है तो एक्स आएगा। और अगर मैं यहाँ पे मान लो साइन एक्स ले लूँ, दो एक्स की जगह पे मैं एक बार एक्स ले लूँ साइन एक्स, तो राइट साइड पे क्या आएगा, दो साइन, अब इस एक्स का आधा एक्स बटे दो और कॉस एक्स बटे दो, साइन एक्स बराबर दो साइन एक्स बटे दो गुना कॉस एक्स बटे दो। तो इस ये टू एक्स के जो सर्वसमिकाएँ हैं इन सभी में यही बात लागू होएगी, जितना लेफ्ट साइड पे बाएँ पक्ष में कौन बना हुआ है, कौन है, दाएँ पक्ष में उसका आधा एंगल आपने लेना है। तो कॉस टू एक्स बराबर cos square x minus sine square x आ जाएगा बराबर, अगर यहाँ पे हम इस कॉस स्क्वायर की वैल्यू भर दें, इस कॉस स्क्वायर की वैल्यू भर दें sine square x plus cos square x equal to one से कॉस स्क्वायर एक्स का मान क्या आ जाएगा, एक माइनस साइन स्क्वायर एक्स, यानी इस कॉस स्क्वायर एक्स का मान एक माइनस साइन स्क्वायर एक्स भर दूं तो ये मेरी सर्वसमिका साइन में बदल जाएगी, एक माइनस दो साइन स्क्वायर एक्स, और अगर साइन का मान भरेंगे तो वो कॉस में बदल जाएगी। कॉस दो एक्स की तीन सर्वसमिकाएँ आपकी cos square x minus sine square x बराबर एक माइनस दो साइन स्क्वायर एक्स और दो cos square x minus one है। और इन्हीं को अगर हमने टेन में बदलना हो, साइन की सर्वसमिका और कॉस की सर्वसमिका को टेन में बदलना हो तो साइन टू एक्स किसके बराबर आएगा, two tangent x upon one plus tan square x, और कॉस टू एक्स किसके बराबर आ जाएगा, एक माइनस टेंजेंट स्क्वायर एक्स बटे में एक प्लस टेंजेंट स्क्वायर एक्स। अगर साइन को कॉस से भाग करेंगे, साइन बटे कॉस, साइन बटे कॉस क्या आता है बच्चों, टेंजेंट, तो इसकी टेन वाली सर्वसमिका और कॉस की टेन वाली सर्वसमिका को आपस में भाग करेंगे तो हमारे पास टेंजेंट टू एक्स की सर्वसमिका आ जाएगी। टेंजेंट दो एक्स बराबर दो tan x upon one minus tan square x. अब इसमें एक चीज़ आपने फॉर्मूले को याद करते वक्त देखनी है, जो साइन टू एक्स की टेन वाली है उसमें नीचे प्लस है और टेंजेंट की जो टू एक्स वाली सर्वसमिका है उसमें नीचे माइनस है। इन चीज़ों को आपने ध्यान में रख के अपने सर्वसमिकाएँ याद करनी है। आइए प्रश्न छः प्रश्नावली तीन पॉइंट तीन सिद्ध करो कि कॉस पाई बटे चार माइनस एक्स गुना कॉस पाई बटे चार minus y minus sine pi बटे चार माइनस एक्स गुना साइन पाई बटे चार माइनस वाई बराबर साइन एक्स प्लस वाई होगा। तो इसमें अब आपको ये देखना है कि कौन सी सर्वसमिका इस क्वेश्चन में, इस प्रश्न में हम प्रयोग कर सकते हैं। देखो cos A cos B minus sine A sine B, यहाँ दोनों कॉज आ गए, यहाँ दोनों साइन आ गए और बीच में माइनस है, तो ये सर्वसमिका किसके बराबर थी, कॉज ए प्लस बी के। कॉज की प्लस वाली दो कोनों के योग वाली सर्वसमिका हम यहाँ प्रयोग में करेंगे। तो इस कोण को मैं ए मान लूँ और इस कोण को मैं बी मान लूँ। अगर ये मेरा कोण ए है, कॉज ए कॉज बी, ये ए हो गया, फिर साइन ए साइन बी, तो इसका मतलब ये वाली जो सर्वसमिका है cos A cos B minus sine A sine B का प्रयोग हम इस प्रश्न में कर सकते हैं। तो कॉज ए, ए का मान क्या है, पाई बटे चार माइनस एक्स, और बी का मान क्या आया मेरे पास, पाई बटे चार माइनस वाई। तो किसके बराबर आ गया मेरे पास ये, cos A plus B, pi बटे चार माइनस एक्स प्लस पाई बटे चार माइनस वाई। अब पाई बटे चार हमने पीछे देखा था, पाई बटे चार किसके बराबर होता है, पैंतालीस डिग्री के। पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस ही हो गया, पैंतालीस ही हो गया, पैंतालीस प्लस पैंतालीस नब्बे, नब्बे मीन्स पाई बटे दो, और x और y minus x minus y, इस माइनस एक्स माइनस वाई में से अगर मैं माइनस बाहर कॉमन निकाल लूँ, कॉज पाई बटे दो माइनस एक्स प्लस वाई, अब इसमें कॉज नब्बे माइनस थीटा वाली आइडेंटिटी लग जाएगी। कॉज नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या आएगा, sine theta, R H S.
बच्चों एक बार दोबारा देखते हैं इसी क्वेश्चन को। हमने सिद्ध करना है कॉस पाई बटे चार माइनस एक्स गुना कॉस पाई बटे चार minus y minus sine pi बटे चार माइनस एक्स साइन पाई बटे चार माइनस वाई बराबर एक्स प्लस वाई। तो इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको सर्वसमिकाएं याद होनी चाहिए। इसमें देखो ध्यान से कि दो बार कॉस आ रहा है, दो बार साइन आ रहा है, तो कौन सी सर्वसमिका का प्रयोग हम कर सकते हैं? Cos A cos B minus sine A sine B बराबर कॉस ए प्लस बी वाली। तो यहाँ पे आप कौन को पहचानोगे कि ए की जगह क्या आ रहा है, बी की जगह क्या आ रहा है, तो कॉस ए प्लस बी कर देंगे। ये ए है, ये बी है, ए और बी को ऐड करोगे पैंतालीस प्लस पैंतालीस नब्बे माइनस एक्स माइनस वाई। अब इस माइनस में से इस माइनस, ये वाला माइनस और ये वाला माइनस कॉमन ले लें तो ब्रैकेट में x प्लस वाई बन जाएगा। कॉस नब्बे माइनस थीटा का फॉर्मूला फिर यहाँ लगेगा, साइन एक्स प्लस वाई के बराबर वो आ जाएगा। त्रिकोणमितीय फलनों के कुछ अन्य सर्वसमिकाएं। अभी हमने साइन दो एक्स, कॉस दो एक्स, टेंजेंट दो एक्स की सर्वसमिकाएं पढ़ी थी। अब हम साइन तीन एक्स, कॉस तीन एक्स और टेंजेंट तीन एक्स की सर्वसमिकाएं पढ़ेंगे। साइन तीन एक्स बराबर आएगा तीन साइन एक्स, तीन साइन एक्स माइनस चार साइन की पावर तीन एक्स, और कॉस तीन एक्स किसके बराबर आएगा? फोर चार cos cube x minus three cos x, और टेंजेंट तीन एक्स तीन tan x minus tangent cube x बटे में एक माइनस तीन टेन स्क्वेयर एक्स के बराबर आएगा। अगली सर्वसमिकाएँ हैं sine C plus sine D, sine C minus sine D, cos C plus cos D, cos C minus cos D. तो sine C plus sine D, जैसे यहाँ दोनों साइन आ रहे हैं, एक बार बीच में प्लस आ गया फिर माइनस आ गया, यहाँ दोनों कॉज आ रहे हैं, तो इनको आपने कैसे याद रखना है। Sine C plus sine D, इसमें एक साइन और एक कॉज आ रहा है, two sine C plus D by two into गुना में कॉज सी माइनस डी बटे दो, sine C minus sine D किसके बराबर आ रहा है, दो कॉज सी प्लस डी बटे दो गुना में साइन सी माइनस डी बटे दो। Cos C plus cos D, two cos C plus D बटे दो गुना में कॉज सी माइनस डी बटे दो। Cos C minus cos D, यहाँ पे ध्यान रखना है, यहाँ माइनस का साइन है, यहाँ पे माइनस है, माइनस दो साइन सी प्लस डी बटे दो साइन सी माइनस डी बटे दो। बच्चों इस चीज़ को आपने किस तरह से याद रखना है, यहाँ पे सभी जगह कौन जो है सेम बन रहा है, C plus D by two, C plus D by two, और इसमें सभी जगह पे C minus D by two बन रहा है। तो इस चीज़ को आप लिख लिख के याद करोगे। Sine C plus sine D बराबर two sine C plus D by two into cos C minus D by two. देखो जब दोनों साइन आ रहे हैं तो एक साइन एक कॉज आ रहा है, यहाँ पे साइन यहाँ कॉज यहाँ कॉज यहाँ साइन। जब दोनों कॉज आ रहे हैं तो एक बार दोनों यहाँ कॉज हैं और यहाँ दोनों साइन आ रहे हैं। आइए कुछ और सर्वसमिकाओं को देखते हैं। दो साइन एक्स कॉज वाई, दो कॉज एक्स साइन वाई। एक बार साइन है, एक बार कॉज है, फिर कॉज साइन उल्टा हो गया। यहाँ पे दोनों कॉज हैं और दोनों साइन हैं। इनको हमने कैसे लिखना है ये सीखिए। तो जब दोनों एक साइन एक कॉज आएगा या कॉज साइन आएगा तो यहाँ पे दोनों बार आपके साइन आएंगे, साइन साइन। और जब दोनों कॉज आ रहे हैं या दोनों साइन आ रहे हैं तो यहाँ पे आप कॉज लिखोगे। ठीक है बच्चों, जब एक साइन एक कॉज आ रहा है या कॉज साइन आ रहा है तो दोनों बार साइन आ रहा है, यहाँ पे यहाँ भी साइन यहाँ भी साइन। और जब दोनों कॉज या दोनों साइन आ रहे हैं तो सब जगह कॉज आएगा। यहाँ पे X Y X Y X Y ये सेम रहेंगे, एक जैसे रहेंगे, एक्स वाई। अब यहाँ पे आपने प्लस और माइनस के चिन्ह डालने हैं, तो यहाँ पे तीन बार प्लस का चिन्ह, एक बार माइनस का, और यहाँ तीन बार माइनस, एक बार plus, plus minus plus minus. तो ये आपकी चार सर्वसमिकाएं होगी। इसके अलावा हमारे पास दो अन्य सर्वसमिकाएं हैं, sine of minus x. Minus x का मतलब ऋणात्मक कौन से है, यानी कि साइन एक्स में एक्स को हम माइनस का कर दें, नेगेटिव कर दें, तो ये किसके बराबर आएगा, साइन का माइनस बाहर आ जाता है, माइनस साइन एक्स बन जाएगा। कोज का माइनस बाहर नहीं आता, वो कॉज एक्स ही रहता है। तो ये दो सर्वसमिकाएं भी आपने याद रखनी है। आइए प्रश्न 25 प्रश्नावली 3.3 हल करते हैं। सिद्ध करो कि कॉज छः एक्स बराबर बत्तीस कॉज की घात छः एक्स माइनस अड़तालीस कॉज की घात चार एक्स प्लस अठारह कॉज की घात दो एक्स माइनस एक। तो कॉज छः एक्स को हम यहाँ पे कॉज दो गुना तीन एक्स लिख लेंगे। तो कॉज दो गुना तीन एक्स यानी कि कॉज दो थीटा की सर्वसमिका हम यहाँ पे प्रयोग करेंगे। कॉज दो थीटा की दो सर्वसमिकाएं ये वाली थी, एक माइनस दो साइन की घात दो थीटा बराबर दो कॉज की घात दो थीटा माइनस एक। अब इन दोनों में से यहाँ हम कौन सी प्रयोग कर सकते हैं? देखिए यहाँ पे कॉस दो थीटा जो है वो साइन में है और यहाँ पे कॉज में है, और हमें जो सारा का सारा उत्तर है वो कॉज में चाहिए, तो हम कॉज वाली सर्वसमिका यहाँ प्रयोग करेंगे। तो कॉज दो थीटा बराबर दो कॉस स्क्वायर थीटा माइनस एक का प्रयोग करने पर यहाँ पे दो गुना तीन एक्स है, यहाँ पे दो गुना थीटा है, तो थीटा की जगह क्या आ गया यहाँ पे तीन एक्स आ गया, थीटा की जगह आ गया तीन एक्स। तो यहाँ पे थीटा की जगह तीन एक्स भर देंगे तो मेरे पास बन जाएगा दो कॉज की घात तीन एक्स माइनस एक। इसको मैं थोड़ा सा बदल के लिख सकता हूँ बेटा ऐसे, दो कॉज तीन एक्स की पावर दो घात दो माइनस एक। अब कोस तीन एक्स की सर्वसमिका यहाँ हम प्रयोग करेंगे। कॉस तीन एक्स की क्या सर्वसमिका थी? दो चार कॉस की घात तीन एक्स माइनस तीन कॉस एक्स इसकी घात दो। अब यहाँ पे a माइनस बी की पावर दो घात दो का फॉर्मूला सूत्र यूज़ कर लेंगे हम। A माइनस बी की दो का सूत्र यहाँ यूज़ करना है, तो दो गुना में a की दो, ये a है आपका, ये b है आपका, एक माइनस बी की दो, तो a की दो प्लस b की दो माइनस दो ए बी का सूत्र यहाँ यूज़ करोगे तो a की दो यानी कि चार, ये आपका a है, ये आपका b है, तो a की दो जब मैं करूँगा तो चार की दो कितना हो गया सोलह, और कॉस की घात तीन है, इसका दो करेंगे तो छः बन जाएगा, सोलह कॉस की छः एक्स प्लस बी की दो, तीन की दो करेंगे तो नौ, कॉस एक्स की दो करेंगे तो कॉस की घात दो एक्स माइनस दो ए बी, दो गुना चार ए, दो गुना ए गुना बी गुना तीन कॉस एक्स माइनस एक, ये वाला माइनस एक ऐसे ही रहेगा। अब इस दो को भी अंदर गुना कर दें तो दो गुना सोलह कितने हो गए बत्तीस कॉस की पावर छः एक्स प्लस अठारह कॉज की घात दो एक्स, यहाँ पे तीन गुना चार गुना दो, तीन गुना चार बारह, बारह गुना दो चौबीस, चौबीस गुना दो अड़तालीस, माइनस अड़तालीस कॉज, कॉज की घात यहाँ तीन है, यहाँ घात एक है, तो तीन और एक चार हो जाएगी, माइनस एक। ये आपकी राइट हैंड साइड दायां पक्ष आ गया। तो कॉज छः एक्स को कॉज दो गुना तीन एक्स लिख के कॉज दो थीटा की सर्वसमिका हम यहाँ यूज़ करेंगे, उसके बाद कॉज तीन एक्स की सर्वसमिका यूज़ होगी। प्रश्न 21, प्रश्नावली 3.3, सिद्ध करो कि कॉज चार एक्स प्लस कॉज तीन एक्स प्लस कॉज दो एक्स बटे साइन चार एक्स प्लस साइन तीन एक्स प्लस साइन दो एक्स बराबर कॉट तीन एक्स। कॉट तीन एक्स के बराबर हमने इसको सिद्ध करना है, तो कॉज बटे साइन कॉट होता है, इन दोनों पदों को हम लोग अलग से लिखेंगे। अंश और हर में पहले और तीसरे पद को इकट्ठा करके लिख लेंगे ताकि हम सर्वसमिकाओं का प्रयोग कर सकें। कॉज चार एक्स प्लस कॉज दो एक्स, ये वाला ऐसे लिखना है, पहले और तीसरे पद को हमने इकट्ठा लिख लिया, नीचे भी हर में भी साइन चार एक्स और साइन दो एक्स, इनको इकट्ठा करके लिखेंगे, साइन तीन एक्स को अलग से लिखेंगे। यहाँ पे cos C plus cos D की सर्वसमिका का प्रयोग करो तो दो कॉज सी प्लस डी, ये हमारा सी बन जाएगा, ये हमारा डी बन जाएगा, तो सी प्लस डी करेंगे चार एक्स प्लस दो एक्स बटे दो गुना में कॉज सी माइनस डी, चार एक्स माइनस दो एक्स बटे में दो प्लस ये वाला कॉज तीन एक्स ऐसे ही लिखना है बटे। अब sine C plus sine D लगाएंगे हर में, sine C plus sine D क्या है, two sine C plus D, चार एक्स प्लस दो एक्स बटे दो इन गुना में कॉज चार एक्स माइनस दो एक्स बटे में दो प्लस ये वाला साइन तीन एक्स एज इट इज़. अब यहाँ पे चार एक्स प्लस दो एक्स छः बटे दो तीन एक्स रह जाएगा, चार एक्स माइनस दो एक्स दो एक्स बटे दो एक एक्स रह जाएगा। इसी तरह से हर में चार एक्स प्लस दो एक्स बटे दो करूँगा तो तीन एक्स आएगा, चार एक्स माइनस दो एक्स बटे दो करूँगा तो एक्स आएगा। तो इनको हम यहाँ तीन एक्स लिखेंगे, इसको एक्स, तीन एक्स और एक्स। तो हमारे पास आ गया दो कॉज तीन एक्स कॉज एक्स प्लस ये वाला कॉस तीन एक्स ऐसे ही बटे दो साइन तीन एक्स साइन एक्स और ये वाला साइन तीन एक्स ऐसे ही लिखना है। बच्चों अब देखो ऊपर कॉस तीन एक्स कॉमन निकाल सकते हैं और नीचे साइन तीन एक्स कॉमन निकाल सकते हैं। तो कॉस तीन एक्स अंश में से कॉमन आ जाएगा दो कॉस एक्स प्लस एक। यहाँ से जब मैं कॉस तीन एक्स कॉमन बाहर निकालूंगा तो यहाँ पे दो बचेगा, गुना में कॉस एक्स बचेगा। यहाँ पे कॉस तीन एक्स बाहर लिख लिया तो यहाँ एक बचेगा। इसी तरह हर में भी साइन थ्री एक्स कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट में बचेगा दो कॉस एक्स प्लस एक। ये दो कॉस एक्स, दो कॉस एक्स प्लस एक दोनों अंश में और हर में दोनों एक जैसे हैं, ये कट जाएंगे, बराबर क्या रह जाएगा कॉस तीन एक्स बटे में साइन तीन एक्स बराबर कॉट तीन एक्स। त्रिकोणमितीय समीकरण। आइए पहले देखते हैं समीकरण क्या होता है। एक द्विघातीय समीकरण जो कि कक्षा 10 में हमने पढ़ा था, दो एक्स की दो, उसका एक उदाहरण मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, प्लस दो इक्वल टू जीरो। तो इसी तरह इस x में, इस x की जगह पे अगर मैं त्रिकोणमितीय फलन लिख दूं, जैसे कि दो साइन की दो एक्स माइनस तीन साइन एक्स प्लस दो, तो इस तरह जो समीकरण हमारे पास प्राप्त होगा उसको हम त्रिकोणमितीय समीकरण कहते हैं। एक चर राशि में त्रिकोणमितीय फलनों वाले समीकरण को त्रिकोणमितीय समीकरण कहते हैं। यानी x जो है यहाँ पे आपकी चर राशि है, इस चर राशि में x, x की जगह पे हमने त्रिकोणमितीय फलन को लगा दिया। त्रिकोणमितीय फलनों के ऐसे हल, यानी कि इस समी इनमें से कुछ समीकरणों को जब हम हल करेंगे तो जहाँ पे हमारा हल जीरो और दो पाई के बीच में होगा, यानी जीरो हो सकता है लेकिन दो पाई से छोटा-छोटा होगा, तो उसे हम मुख्य हल या फिर प्रिंसिपल सॉल्यूशन कहते हैं। इसको एक बार फिर से देखो कि जब आपका हल जीरो और दो पाई के बीच में आएगा उसे मुख्य हल कहा जाएगा। लेकिन जहाँ पे हम n का यूज़ करेंगे, n मीन्स एक, दो, तीन, कुछ भी माइनस के भी हो सकते हैं और प्लस के भी हो सकते हैं, तो उसको हम व्यापक हल कहेंगे।
कुछ त्रिकोणमितीय समीकरणों के हल। साइन एक्स बराबर जीरो, ये एक सिंपल समीकरण है, साइन एक्स बराबर जीरो। तो यहाँ पे हमने क्या देखना है, साइन एक्स का मान कहाँ कहाँ जीरो होता है, एक्स का ऐसा कौन सा मान लेंगे जब साइन एक्स जीरो बन जाएगा। तो साइन पाई 180 डिग्री पे जीरो होता है, दो पाई पे जीरो होता है, साइन तीन पाई, चार पाई, पाँच पाई, छः पाई। तो साइन इसका व्यापक हल बन गया x बराबर एन पाई, एन पाई। यहाँ पे एन हमारा जो है पूर्णांक होगा, एन जो है पूर्णांक होगा, एन धनात्मक भी हो सकता है, एन ऋणात्मक भी हो सकता है। इसी तरह cos x जब जीरो होगा, cos x जब जीरो होगा तो x बराबर दो एन प्लस वन पाई बटे दो आएगा और n यहाँ पे फिर भी एक पूर्णांक होगा। अगला समीकरण है साइन x बराबर साइन y। जब साइन x बराबर साइन y होगा तो x बराबर एन पाई प्लस माइनस एक की घात एन गुना y होगा, यहाँ पे भी n जो है एक पूर्णांक होगा। cos x बराबर cos y तो x बराबर दो n pi plus minus y होगा और यहाँ पे भी n एक पूर्णांक होगा, यानी n का मान प्लस एक, माइनस एक, प्लस दो, माइनस दो, इसी तरह कुछ भी हो सकता है। टेंजेंट x बराबर टेंजेंट y हो तो x बराबर n पाई प्लस y होगा, यहाँ पे भी n एक पूर्णांक होगा। आइए इसको हम एक उदाहरण से समझते हैं। साइन x बराबर वर्गमूल तीन बटे दो समीकरण का मुख्य हल ज्ञात कीजिए। मुख्य हल यानी कि जो हल जीरो से दो पाई के बीच में आएंगे। मीन्स यहाँ पे हमारा जो आंसर है, उत्तर है, उसमें x का मान जीरो और दो पाई के बीच में आएगा। तो साइन x बराबर वर्गमूल तीन बटे दो, तो साइन x का मान वर्गमूल तीन बटे दो कहाँ पे होता है, x बराबर साठ डिग्री पे। अब यहाँ पे हमने इसको रेडियन में मानना है, रेडियन में लेके चलना है, तो पाई बटे तीन का प्रयोग करेंगे। तो साइन पाई बटे तीन बराबर आएगा वर्गमूल तीन बटे दो। तो एक हल तो इसका यही हो गया पाई बटे तीन, क्योंकि जीरो और दो पाई के बीच में आ रहा है। दूसरे हल के लिए हम इसको देखेंगे कि जो साइन एक्स है वो कहाँ पे प्लस का होगा, प्लस वर्गमूल तीन बटे दो है ये, तो साइन एक्स पहले चतुर्थांश में धनात्मक होता है और दूसरे चतुर्थांश में धनात्मक होता है। तो दूसरे चतुर्थांश में जो कोण आएगा वो हमारा 180 डिग्री से छोटा होगा। तो इस पाई बटे तीन को हम लिख सकते हैं साइन पाई माइनस थीटा बराबर साइन थीटा की टर्म्स में साइन पाई माइनस पाई बटे तीन भी साइन पाई बटे तीन होगा और दोनों का मान क्या होगा, वर्गमूल तीन बटे दो। तो साइन पाई माइनस पाई बटे तीन को हल करेंगे तो ये आ जाएगा दो पाई बटे तीन बराबर साइन पाई बटे तीन बराबर वर्गमूल तीन बटे दो। इसलिए x के मुख्य हल क्या हो गए, पाई बटे तीन और दो पाई बटे तीन। X के दो ही मुख्य हल होंगे। प्रश्न सात, प्रश्नावली 3.4, समीकरण साइन दो एक्स प्लस कोस एक्स बराबर जीरो का हल ज्ञात कीजिए। बच्चों ये प्रश्न आपको गृह कार्य के लिए दे रहा हूँ, आपने समीकरणों को समझना है और उनका प्रयोग करते हुए इस प्रश्न को आपने हल करना है। आशा है आपको ये भाग समझ आ गया होगा। धन्यवाद।